ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं रत्ना साहू। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में कोरोना योद्धाओं का आभार व्यक्त किया। कहा कि कोविड की पहली लहर की तरह एक बार फिर देश विजयी होगा। प्रदेश में वृक्षारोपण को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से आगामी एक जून से शुरू होगी मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना। छत्तीसगढ़ योग आयोग द्वारा कल से वर्चुअल योगाभ्यास और योग परामर्श कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा और आगामी 24 घंटों के दौरान प्रदेश में एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ अंधड़ चलने तथा आकाशीय बिजली गिरने की संभावना। कोरोना संक्रमण में बढ़ोतरी जारी है। सभी श्रोताओं से अपील है कि लापरवाही न बरतें, सभी एहतियाती उपायों का पालन करें और 44 वर्ष से अधिक उम्र के जिन लोगों ने कोविड का पहला टीका लगवा लिया है, सही समय पर दूसरा टीका लगवाएं। तीन आसान उपायों का पालन करें और सुरक्षित रहें।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
कोविड उन्नीस से संबंधित जिज्ञासाओं के समाधान के लिए राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए हैं। छत्तीसगढ़ के लिए हेल्पलाइन नंबर है 104 और zero seven seven one two two three five zero nine one. साथ ही राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर है 1075। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड की दूसरी लहर का सामना करने में प्रमुख भूमिका निभाने वाले कोरोना योद्धाओं का आभार व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि देश के दूर दराज के क्षेत्रों में मेडिकल ऑक्सीजन पहुंचाना वास्तव में एक बहुत बड़ा कार्य था। आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में राष्ट्र को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि देश ने भली भांति देखा है कि किस तरह डॉक्टरों, नर्सों और अग्रिम पंक्ति के योद्धाओं ने खुद की चिंता छोड़कर दिन रात काम किया और आज भी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि चुनौती कितनी ही बड़ी हो, भारत का विजय संकल्प भी हमेशा उससे बड़ा रहा है।
चुनौती कितनी ही बड़ी हो, भारत का विजय का संकल्प भी हमेशा उतना ही बड़ा रहा है। देश की सामूहिक शक्ति और हमारे सेवा भाव ने देश को हर तूफान से बाहर निकाला है। हाल के दिनों में हमने देखा है कि कैसे हमारे डॉक्टर्स, नर्सेज और फ्रंटलाइन वॉरियर्स, उन्होंने खुद की चिंता छोड़कर दिन रात काम किया और आज भी कर रहे हैं। इस सब के बीच कई लोग ऐसे भी हैं जिनकी कोरोना की सेकेंड वेव से लड़ने में बहुत बड़ी भूमिका रही है।
श्री मोदी ने कहा कि महामारी के बीच भारत सेवा और सहयोग के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है। उन्होंने सभी लोगों से अपील की कि वे सुरक्षित दूरी का पालन करें, मास्क पहनें और टीका अवश्य लगवाएं। कोविड महामारी में अपने माता पिता गंवाने वाले बच्चों की मदद के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम केयर्स बाल योजना के अंतर्गत कई कल्याणकारी पहल को मंजूरी दी है। इन बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा का प्रबंध किया जाएगा और तेईस वर्ष की आयु होने पर उन्हें दस लाख रुपये दिए जाएंगे। प्रधानमंत्री ने कोविड महामारी के कारण अनाथ हुए बच्चों को मदद देने के उपायों पर चर्चा करने के लिए एक बैठक में महामारी से प्रभावित हुए बच्चों के कल्याण के लिए कई योजनाओं की घोषणा की। एक report.
PM cares for children योजना के अंतर्गत कोरोना के कारण अनाथ हुए प्रत्येक बच्चे के लिए 10 लाख रुपए का एक विशेष कोष बनाया जाएगा। इस कोष में 18 वर्ष की आयु तक पीएम केयर्स फंड द्वारा योगदान दिया जाएगा। लाभार्थी बच्चों को 18 वर्ष की आयु से 23 वर्ष पूर्ण होने तक पांच वर्ष के लिए मासिक सहायता धनराशि भी दी जाएगी। 23 वर्ष की आयु प्राप्त करने पर लाभार्थी को उसके पेशेवर या व्यक्तिगत उपयोग के लिए 10 लाख रुपए की पूरी राशि हस्तांतरित कर दी जाएगी। कोरोना से अनाथ हुए सभी बच्चों को निःशुल्क शिक्षा सुनिश्चित करने के लिए इस योजना के अंतर्गत 10 वर्ष से कम आयु के बच्चों को केंद्रीय विद्यालयों या निजी विद्यालयों में प्रवेश दिया जाएगा, जबकि 11 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों को सैनिक विद्यालयों या नवोदय सहित अन्य आवासीय विद्यालयों में शिक्षा प्रदान करने का प्रावधान किया गया है। इस योजना के अंतर्गत ऐसे सभी बच्चों की स्कूल यूनिफॉर्म और किताबों पर भी आने वाला सारा खर्च पीएम केयर्स द्वारा वहन किया जाएगा। उच्च शिक्षा के लिए जाने वाले छात्रों को शिक्षा ऋण और छात्रवृत्ति प्राप्त करने में भी सहायता की जाएगी। सभी लाभार्थी बच्चों का पांच लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा भी आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत कराया जाएगा, जिसके प्रीमियम का भुगतान पीएम केयर्स फंड द्वारा किया जाना है।
प्रदेश में वृक्षारोपण को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से आगामी एक जून से मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना शुरू की जा रही है। इसके तहत राज्य के सभी नागरिक और ग्राम पंचायतें तथा संयुक्त वन प्रबंधन समितियां इस योजना का लाभ लेने के लिए पात्र होंगे। इसके क्रियान्वयन के संबंध में सभी कलेक्टरों और वन मंडल अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना के तहत जिन किसानों ने पिछले साल धान की फसल ली है, यदि वे इस साल धान फसल के बदले अपने खेतों में वृक्षारोपण करते हैं तो उन्हें आगामी तीन वर्षों तक हर साल दस हजार रूपये प्रति एकड़ की दर से प्रोत्साहन राशि दी जाएगी।
छत्तीसगढ़ योग आयोग द्वारा कल 31 मई से वर्चुअल योगाभ्यास और योग परामर्श कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। लोगों में प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के उद्देश्य से यह कार्यक्रम लगातार दो पालियों में आयोजित किया जाएगा, जिसमें कोरोना से ठीक होने वाले और होम आइसोलेशन में रहने वाले लोग शामिल हो सकते हैं। इस वर्चुअल योगाभ्यास में शामिल होने के लिए हितग्राही को ऑनलाइन पंजीयन कराना होगा। पंजीकृत हितग्राहियों को योग प्रशिक्षक समूह में योगाभ्यास कराएंगे। वहीं फिजियोथेरेपिस्ट भी विशेष प्रशिक्षण देंगे। इस कार्यक्रम का लाइव प्रसारण छत्तीसगढ़ योग आयोग के फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर किया जाएगा। समाज कल्याण विभाग की सचिव रीना बाबा साहेब कंगाले ने सभी कलेक्टरों को इस संबंध में आवश्यक तैयारी करने के निर्देश दिए हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर 21 जून को इस साल देश विदेश में आयोजित समारोह में छत्तीसगढ़ के हर्बल उत्पादों की धूम रहेगी। समारोह में हिस्सा लेने वाले प्रतिभागियों को गिफ्ट हैम्पर के रूप में राज्य में तैयार कोविड कवच भेंट किया जाएगा। इसे एक इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में हर्बल उत्पादों से तैयार किया गया है। इस गिफ्ट हैम्पर को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कल रायपुर स्थित अपने निवास कार्यालय में लॉन्च किया। गौरतलब है कि विभिन्न भारतीय दूतावासों और ट्राइफेड इंडिया के बीच हुए एक समझौते के तहत अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस समारोह में भाग ले रहे प्रतिभागियों को उपहार के रूप में हर्बल उत्पाद गिफ्ट किए जाने हैं। इसके लिए ट्राइफेड इंडिया ने छत्तीसगढ़ के हर्बल उत्पादों का चयन किया है। गिफ्ट हैम्पर में ऑर्गेनिक बस्तर काजू, wild forest honey, green tea, आंवला कैंडी, इमली कैंडी, आंवला पाचक, चिरौंजी दाना और विभिन्न प्राकृतिक अवयवों से निर्मित हर्बल साबुन और फेस पैक शामिल है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle C G A I R news और हमारा यूट्यूब चैनल है छत्तीसगढ़ एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण के मामलों में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। राज्य में पॉजिटिविटी दर घटकर तीन दशमलव नौ प्रतिशत हो गई है। कल प्रदेश में कोरोना संक्रमण के दो हजार चार सौ सैंतीस नए मामले सामने आए। इन्हें मिलाकर प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या नौ लाख सड़सठ हजार से अधिक हो गई है। इनमें से नौ लाख ग्यारह हजार से अधिक मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। वर्तमान में लगभग तिरालीस हजार मरीजों का इलाज विभिन्न अस्पतालों या होम आइसोलेशन में चल रहा है।
इस बीच महासमुंद जिले में कोरोना संक्रमण की दर में लगातार कमी आ रही है। पॉजिटिविटी दर कम हुई है और रिकवरी बढ़ी है। जिले के कलेक्टर डोमन सिंह ने कोविड नाइंटीन की स्थिति की समीक्षा करते हुए कोरोना की रोकथाम के लिए सभी विभागों के अधिकारियों और कर्मचारियों के साथ साथ जिले के नागरिकों की जागरूकता और सजगता की तारीफ की। कलेक्टर ने पात्र नागरिकों से जल्द से जल्द वैक्सीन लगवाने की अपील की है। वहीं राजनांदगांव शहर में स्वच्छता दीदियां और सफाई कर्मचारी कोविड अस्पतालों और होम आइसोलेशन से निकलने वाले बायोमेडिकल वेस्ट का निष्पादन कर स्वच्छता का संदेश दे रहे हैं। सफाई कर्मी प्रतिदिन कोविड अस्पताल और केयर सेंटर का कचरा इकट्ठा कर डिस्पोज कर रहे हैं, तो वहीं स्वच्छता दीदियां घर घर जाकर कचरा संग्रहण कर स्वच्छ भारत का संदेश दे रही हैं। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा आयोजित बारहवीं की परीक्षा में कोरोना संक्रमित परीक्षार्थी द्वारा अधिकृत व्यक्ति अब कोई भी फोटोयुक्त परिचय पत्र की छायाप्रति के साथ संबंधित परीक्षार्थी के प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका प्राप्त कर सकेंगे और उन्हें जमा भी करा सकेंगे। माध्यमिक शिक्षा मंडल के सचिव प्रोफेसर वीके गोयल ने बताया कि मंडल द्वारा 28 मई को परीक्षा के संबंध में आदेश जारी किया गया था, जिसमें कोरोना संक्रमित परीक्षार्थी के प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका के प्राप्त तथा जमा करने के संबंध में कोरोना संक्रमण होने का प्रमाण पत्र और आधार कार्ड की छायाप्रति अनिवार्य की गई थी, लेकिन अब संशोधित आदेश के अनुसार कोई भी फोटो परिचय पत्र की छायाप्रति मान्य होगी। गौरतलब है कि बारहवीं बोर्ड की परीक्षा के लिए परीक्षार्थियों को एक जून से लेकर पांच जून तक परीक्षा केन्द्रों से प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका का वितरण किया जाएगा। राज्य सरकार कोरोना से दिवंगत हुए मीडियाकर्मी के आश्रित परिजनों को पांच लाख रूपये की आर्थिक सहायता प्रदान करेंगी। यह सहायता संचार प्रतिनिधि कल्याण सहायता नियमों के तहत दी जाएगी। इसके अतिरिक्त जो मीडियाकर्मी कोविड से पीड़ित होने पर अस्पताल में भर्ती होकर इलाज करवाए हैं, उनके इलाज में आए खर्च की प्रतिपूर्ति भी नियमों के तहत राज्य सरकार करेगी। सूरजपुर जिले में ओडगी विकासखंड के अंतर्गत ग्राम धरसेड़ी आमापारा में कल कुएं की मिट्टी धसकने से वहां कार्य कर रहे तीन श्रमिकों की मौत हो गई। तीन श्रमिकों के शव कुएं से बाहर निकल निकाल लिए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने मौके पर पहुंचकर घटना की जानकारी ली और पीड़ित परिवारों से मुलाकात की। वहीं मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने श्रमिकों की मृत्यु पर गहरा दुख व्यक्त किया है। श्री बघेल ने मृतक श्रमिकों के परिजनों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करते हुए तीनों श्रमिकों के परिजनों को सवा पांच पांच लाख रूपये की आर्थिक सहायता राशि देने के निर्देश कलेक्टर को दिए हैं।
राजनांदगांव में कल से गोबर की खरीदी फिर से शुरू की जाएगी। यह खरीदी शहरी क्षेत्र के चार केंद्रों में की जाएगी। महापौर हेमा देशमुख ने बताया कि गोबर की खरीदी मोहारा, बजरंगपुर, नवागांव, रेवाडीह और लखौली केंद्र में कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए की जाएगी। उन्होंने बताया कि कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले और लॉकडाउन की वजह से गोबर खरीदी बंद कर दिए गए थे। मासिक धर्म स्वच्छता दिवस पर कल रायपुर में मासिक धर्म की भ्रांतियों को दूर करने के लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा वर्चुअल क्लास का आयोजन किया गया। वर्चुअल क्लास में सीएमएचओ डॉक्टर मीरा बघेल ने एएनएम मितानिन और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को मासिक धर्म के प्रति फैली भ्रांतियों को दूर करने और मासिक धर्म के दौरान स्वच्छता का विशेष ध्यान देने के लिए किशोरियों को जागरूक करने के बारे में जानकारी दी। और अब पेश है मौसम का हाल। प्रदेश में आगामी 24 घंटों के दौरान एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ अंधड़ चलने तथा आकाशीय बिजली गिरने की संभावना है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार हवा का एक चक्रीय चक्रवाती घेरा पूर्वी उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भाग में स्थित है। यहीं से एक द्रोणिका छत्तीसगढ़ और पूर्वी मध्य प्रदेश से होते हुए विदर्भ तक बनी हुई है। इसके असर से प्रदेश के एक दो स्थानों पर हल्की वर्षा और गरज चमक के साथ बारिश होने की संभावना है। इस दौरान अधिकतम तापमान में विशेष बदलाव होने के आसार नहीं है। इस बीच आज दोपहर बाद से रायपुर, बिलासपुर सहित अनेक जिलों में आसमान में बादल घिर आए और बौछारें भी पड़ी। उधर जांजगीर चांपा जिले के ग्राम केरीबंधा में आकाशीय बिजली गिरने से एक बालिका की मौत हो गई। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। केंद्र सरकार ने कोरोना के दौरान कमाने वाले परिवार के एकमात्र सदस्य की मौत होने पर परिवार की आर्थिक तंगी कम करने के लिए कर्मचारी राज्य बीमा निगम और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के अंतर्गत बीमा मुआवजा बढ़ा दिया है। कल विश्व तंबाकू निषेध दिवस है। इस वर्ष commit to quit tobacco theme पर मनाया जाएगा। इस मौके पर तंबाकू के सेवन से होने वाले दुष्प्रभाव और स्वास्थ्य जोखिम के बारे में लोगों के मन में जागरूकता लाई जाएगी। दुर्ग के महावीर कोविड केयर सेंटर में आज से पांच दिवसीय निःशुल्क स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया जा रहा है। इस शिविर में कोरोना से स्वस्थ हुए लोगों को निःशुल्क सलाह और दवाई दी जा रही है। भिलाई में सिम्प्लेक्स कास्टिंग कंपनी के डायरेक्टर के साथ सत्यासी करोड़ रुपए की धोखाधड़ी के मामले में पुलिस ने तेरह लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। जांजगीर चांपा जिले में किसानों के द्वारा ब्लैक राइस की खेती बड़े स्तर पर की जा रही है। जिले में इस साल 25 हेक्टेयर में काले चावल की खेती की गई। जगदलपुर पुलिस ने फर्जी तहसीलदार और राजस्व अधिकारी बनकर लॉकडाउन के दौरान व्यापारियों से उगाही वसूली करने वाले दो युवकों को गिरफ्तार किया है। रायगढ़ जिले में खरीफ विपणन वर्ष 2019-20 में उपार्जित धान का शत प्रतिशत उठाव पूरा हो चुका है और पर्यावरण संरक्षण मंडल के क्षेत्रीय कार्यालय भिलाई द्वारा विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर आगामी पांच जून को ऑनलाइन निबंध प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में कोरोना योद्धाओं का आभार व्यक्त किया। कहा कि कोविड की पहली लहर की तरह एक बार फिर देश विजयी होगा। प्रदेश में वृक्षारोपण को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से आगामी एक जून से शुरू होगी मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना। छत्तीसगढ़ योग आयोग द्वारा कल से वर्चुअल योगाभ्यास और योग परामर्श कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा और आगामी 24 घंटों के दौरान प्रदेश में एक दो स्थानों पर गरज चमक के साथ अंधड़ चलने तथा आकाशीय बिजली गिरने की संभावना। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।